19 साल पहले ये लड़का मरा था, 19 साल बाद अपने घर पे वापस आ गया। आप कैसे मरे थे ये बताइए।
सर
मरा हुआ आदमी दोबारा वापस आ गया है, यकीन करने वाला बात है? और जिंदा वापस आए हैं, सही सलामत वापस आए। सांप काटने से इस लड़के की मौत हो गई थी 19 साल पहले। तो दोस्तों अभी हम देवरिया जिले में हैं और यहाँ से एक न्यूज़ कंटिन्यू वायरल हो रहा है कि एक लड़का था जो 19 साल पहले मर गया था और अब 19 साल बाद अपने परिवार से मिला है। कैसे मरा था, क्या हुआ था, हम इनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
अंकेश यादव।
अंगेश यादव नाम है इनका। आप कैसे मरे थे ये बताइए।
सर मेरे को तो डॉक्टर तो मृत्यु घोषित कर दिए थे कब मर गया है। मैं सांप काटे थे मेरे घर पे वो वो एक बाबा वो बाबा का काम क्रिया थे।
मतलब कैसे मरे थे, क्या हुआ था आपको?
शाम को आए खा पी के सोए अपने वही घर पे सांप काट दिए।
सांप काट दिया, फिर क्या हुआ था?
या। उसके बाद मेरे घर के परिजनों ने लेकर नद, वो गंगा जी में दहा दिए।
गंगा नदी में ना दहा दिया।
हाँ
फिर आप कहाँ थे उसके बाद?
उसके बाद मैं तो दहा दहा चले गए उधर कटिहार अररिया जिला का उधर।
वहां आप किसके साथ रहते थे, कौन आपको बचाया?
वो विनोद माला नाम के वो वो, वो देख बचा कर मेरे को दे दिया सपेरा के पास। सपेरा जैसे दीदी जी मादारी लोग नहीं आते गांव में सपेरा लोग सांप उप पकड़ने के लिए ऐसे जाने वो लोग को दे दिए वो लोग वो लोग अपने माँ बाप ऐसे मानते थे हमको।
हाँ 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 हाँ। अच्छा, तो आप उन्नीस साल वहीं रहे।
हम्म।
तो फिर आपके माँ बाप यहाँ पे हैं, आपको कैसे पता चला? क्योंकि दस साल की उम्र में, ग्यारह साल की उम्र में आपको कुछ याद नहीं होगा, तो कैसे आप इन लोगों से मिले?
सुनिए ना तो दीदी उनकी उनकी बात वो चाचा ने मर गए वो को अररिया जिला कटिहार का चाचा ने मर गए तो मरने के बाद तो उन उनकी बेटियाँ का कि मेरे हरियाणा लेके बेच दिए थे जमुना नगर।
आपको हरियाणा लेकर के भेज दिए थे,
हाँ बूढ़ी हाँ, बिक्री कर दिए थे खटाल में गोरू भैंस खिलाते।
बेच दिए थे?
हाँ।
आपको हरियाणा में बेच दिया गया था? कब बेचा गया था?
वो जब वो जो मेरे वो बूढ़ा बूढ़ा मर गए और वो
जो आपको पाल पोस रहे थे वो मर गया तो आपको हरियाणा बेच दिया गया, फिर क्या हुआ?
उसी उसी बात का हुआ गुड़िया उनकी बेटे का नाम वो बेटे का बेटी का नाम है उनकी उनकी वो बेटी का दूल्हा का नाम राजू है।
राजू है।
हाँ।
तो फिर आप यहाँ कैसे पहुंचे, अपने घर पे कैसे पहुंचे, देवरिया कैसे पहुंचे?
कैसे पहुँचे? कैसे पहुँचे दीदी उनकी बात हमने हमने हरियाणा से भागे ट्रक वाले से गोवा लगे गाना निकला था का देवरिया हिले बलिया हिले सब हिले छपरा हिले।
अच्छा अच्छा,
वो गाना पहले निकला था अपने अपने देवरिया में।
हाँ,
वो गाना ट्रक वाला भैया ने बजा रहा था वही याद आ गया का देवरिया जिला मेरे घर है।
आपको याद आ गया।
हाँ।
तो फिर?
फिर का किए मैंने ट्रक वाला भैया से गुहार लगाई तो लिया आए हमको आजमगढ़ तक।
हम्म
और आजमगढ़ आजमगढ़ के बाद वो एक ट्रक वाला फिर दिया दिया। वो लेकर बीरगंज चले गए बिहार।
हम्म
बीरगंज से मेरे गाँव मेरे मामा घर घाटी है वो भटपर रानी के पास।
हम्म
वहाँ पे वहाँ पे जैसे भटक रहा दीदी मानो का भटकने वाले लड़का को कोई भी रख सके। सके एक डॉक्टर थे भटनी के ज़बरदस्ती रख के एक बूढ़ी दादी का ज़मीन हड़पने के लिए मेरे नाम आधार कार्ड उधार कार्ड सब बना दिए।
हम्म अच्छा अच्छा, बिहार में,
और वो बूढ़ी दादी नहीं वो भटनी में देवर देवघर जिला में पिपरा देवराज।
भटनी में। ठीक ठीक। अच्छा।
वो वो लोग ज़बरदस्ती बना लिया। आप बताइए दीदी मेरा माँ बाप होता तो वो लोग वो लोग दीदी मेरे को सजा देता।
हाँ। तो वो क्या किया फिर आपके साथ?
अपने आप मैं वो मैं वो मेरे बेटा से मन में नहीं करते थे काम करके आते थे खाली पैसा का वो लोग का मतलब थे।
पैसा से मतलब था।
हाँ पैसा से मतलब थे और वो
आपका नाम क्या रखा गया था उस वक्त?
वो उधर पे ब्रजेश और पतरू रखा था उधर बटनी पे अररिया हरिया।
फिर आप कैसे अपने घर पे पहुंचे?
जैसे पहुँचे दीदी सपना में मेरे को कोई कह रहा है कि तेरे माँ बाप वो लोग नहीं है वो लोग नहीं है तेरे माँ बाप दूसरी जगह है। वो उसके बाद दीदी मैंने मैं मैंने दीदी एक दिन मेरे को नट्टी दाबे रस्सी उस्सी लगाए वहाँ पे देखो दीदी काले है। हम्म, और
हम्म अच्छा अच्छा। वो आपको मारने का कोशिश किया जहां आप रह रहे थे?
हाँ, वह पिपरा देवराज में। हमारा दीदी वो ज़मीन जायदाद का कुछ भी मतलब नहीं मेरे माँ बाप पा गए इतना बहुत है। उसका उसका ज़मीन जायदाद मैं वापस कर दूंगा।
जमीन उमीन आपको मिला है?
हाँ वो लोग को वो डॉक्टर ने अपने आप अपने मतलब के लिए किया था। का बुढ़िया मर जाएगा तो वो लड़का को मार के भगा के हम लोग लिख लेंगे।
अच्छा काकी, आपका बेटा जब मरा था तो कितना उम्र था इसका?
दस साल के रहन।
दस साल।
हाँ।
कितना साल पहले ये मरा था?
अब दस साल पहिले मरल बाड़े मान ली उन्नीस साल पाइल बाड़े।
उन्नीस साल पहले मरे थे और दस साल का उम्र था।
हाँ। हाँ उमर था।
कैसे मरे थे आपके बेटे?
अब कीड़ा काट देहलस एगो मानो ससुर रहने ससुर त मंगर के मर गईने आ बुध के ई सांप काटा।
हाँ। क्या काटा था ये बच्चा को? सांप काट दिया था।
हाँ त गाज उज फेंक के आ मर गईने त ले गईने भागलपुर डॉक्टर कहने खत्म हो गइल बाड़े त मर सास ससुर रहे ले जाके दहवाव फिर नदी में से निकाल पेशाब कर दिहने फिर देखावल गइल डॉक्टर से फिर खत्म हो गईने। तब केरा उरा के अथी बना के मतलब दहवा दिहल।
केला का।
केरा के ऊपर बान्ह उन्ह के दहवा दिहल।
हाँ हाँ। देखिए, एक चीज़ क्लियर कर देती हूँ कि हम लोग जिस समाज में रहते हैं, यहाँ पर अगर किसी लड़के को सांप काट दिया जाए तो वो ऐसे ही उसको जलाया नहीं जाता है जैसे आम बॉडी जलाया जाता है। उसको जो केला का पेड़ होता है, केला का गांच, उसमें बच्चे को बांध के या लड़के या जो भी जो इंसान मरता है उसमें बांध करके उसको नदी में दहा दिया जाता है। ठीक है, तो ये लोग वही काम किए, नदी में इस लड़के को दहा दिए जब इनको पता चला कि इनका बेटा मर गया है। जब दहाने के बाद कुछ लोग इनको लिए और सपेरे के पास ले गए, जो इनका सांप का जो बीज था वो निकाला और कहाँ पे काटा था?
वहाँ पे गोर पे।
देखिए यहाँ पे सांप काटा था, सांप का जो काटा हुआ निशान भी आपको नजर आ रहा होगा। इसके बाद इसको बचाया गया। 19 साल तक ये लड़का दूसरे के घर में रहा, कभी उस घर में कभी उस घर में भटकता रहा और 19 साल बाद ये अपने घर, अपनी माँ, अपनी बहन, अपने परिवार के पास पहुंच गया है। अच्छा, आपका भाई जब मरा था तब तो आप छोटी होंगी?
हाँ।
आपका भाई आपसे बड़ा है कि छोटा है?
बड़ा है।
बड़ा है। आपको याद है अपने भाई का कुछ भी?
नहीं।
आपको नहीं याद है। आप मान रही हैं कि ये आपका अपना भाई है?
हाँ हाँ।
हाँ? पहचान तो नहीं रही होंगी?
ना अब छोट थे।
छोटे मम्मी पहचान रही हैं।
हाँ।
नहीं देखिए चेहरा भी बिल्कुल मिलता जुलता है, दिखाइए चेहरा बहन से, माँ से, सबसे। भाई, भाई हो आप?
जी।
आप तो बिल्कुल आपको याद नहीं होगा।
नहीं।
आप मान रहे हो ये आपका भाई है?
जी।
हैं?
जी।
मान रहे हो ना?
जी।
देखिए चेहरा तो इनका बिल्कुल मिलजुल रहा है, बिल्कुल मिलजुल रहा है। अच्छा काकी एक बात बताइए, अभी आपका बेटा कितना उम्र हो गया है इनका?
अब मान ली हम पढ़ल लिखल नइखी त जोड़ ली अब रउरे।
मतलब देखिए 10 साल 11 साल का लड़का था, 19 साल बाद आया तो वही 29-30 साल का ये लड़का है। अच्छा काका आप कहाँ रहते हैं?
भैया मेरा यार
घर ही रहते हैं।
अपना भाई है
नहीं, जो संगतिया है।
तो आप पहचान रहे हैं इसको?
पहचान है इसको।
अपना भाई है, मतलब भाई है ना?
पढ़ा है, दो तीन ले संग पढ़ा है।
हाँ? हाँ।
हम भी तो इसको फोटो में चिन्हे कि यही है अंगेश।
अच्छा आप पहचान गए।
पहचान गए तो इसको ढूंढने लगे हम जाकर।
हाँ।
दस बजे तक रात में खोजे शनिचर को, नहीं मिला।
हाँ।
ये पहुंच गया था सिकंदरपुर।
हाँ।
सिकंदरपुर से वहाँ कौन तो मनियर थाना से इसको लिया गया।
अच्छा आपको कब पता चला कि आपका भाई जिंदा है?
जब फोटो वोटो आया बेलथरा रोड से तो
हाँ, उस समय पता चल गया।
उसमें फोटो भेजे तो फोटो से पहचाना गया इसको। फिर खोजने लगे हैं कि होगा तो मिलेगा। तो ये तो साढ़े तीन बजे मनियर पहुंच गया था थाने पे।
अच्छा अच्छा, आप अपनी बहन लोगों को तो नहीं पहचान रहे होंगे ना?
नहीं, एक बड़ी बहन है, वो घर पे गया बच्चा लेकर।
किसी को पहचान रहे हैं? याद है किसी का चेहरा?
हम्म।
याद है?
हम्म।
और ये सब तो छोटी है तो ये सब का तो याद,
सब उस समय दीदी सूट थे।
इसका जन्म ही नहीं हुआ था।
ये सब आपकी छो, छोटी बहन थी।
हाँ।
है ना रहे बाबू ना रहे।
अच्छा काकी आप क्या बोलिएगा, मरा हुआ आदमी दोबारा वापस आ गया है, यकीन करने वाला बात है?
ए भाई विश्वास का ना हमनी के बोलिए सर में आवे नहीं हमनी के घर एत दू जे चाची के चिंता जे लइकवा के चिंतन जा।
हाँ, चिन्ह रही हैं।
हाँ।
लड़का को छोटा में देखी थी तो ये मर गया था तो कैसे मरा था, याद है कुछ?
हाँ छोट पर देखले बन हमनी के। अरे सांप काटले का हल्ला भइल कि सांप कटले बाते थी के त हमनी के खुद देखले बन जे लइका के।
हाँ,
आ इनका भाई खुद हमनी मामा खरीदले बड़ी।
तो अब क्या आप शादी ब्याह करवाइएगा, लड़का बड़ा हो गया है।
काहे शादी करवावे के बियाह में आवे के हमनी के खुदे।
खुशी बात होखबे करी शादी आज ना त
अच्छा शादी होगा।
अब हमनी भाई के चिन्हत नहीं होते बाने होते होते उनकरा के चिंता नहीं लइका
काल होखबे करी।
हाँ।
उ छोट बन रहा उनकरा का प्रेम प्रकाश के चिंता नहीं।
अच्छा आप सबको गांव में चिन्ह रहे होंगे क्योंकि 11 साल का लड़का को तो बहुत कुछ याद होगा। चिन्ह रहे हैं ना सबको?
सबको सबको मेरे वो मेरे मेरे मुन्ना मुन्ना भैया नाम के गांव में थे, इनके इनके बादाम के पेड़ थे, आवरा के पेड़ थे, जमुनी के पेड़ थे, सभी याद है।
तीन बज के बच्चा जानता सको माई हो फलाना चिन्हवा
बताइए, ये मतलब विश्वास करने वाला बात तो नहीं लग रहा है, लेकिन क्या करें, ये हकीकत है कहीं ना कहीं, क्योंकि ये सारी चीजें टीवी में हम लोग देखते हैं, मूवीज में देखते हैं, फिल्म में देखते हैं कि मरा हुआ आदमी दोबारा वापस आ गया। और ये हकीकत ऐसा हुआ है, देवरिया जिले में हुआ है कि मरा हुआ इंसान, मरा हुआ लड़का वापस आ गया है। सांप काटने से इस लड़के का उन्नीस साल पहले मौत हो गया था, लेकिन फिर कैसे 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 करके बाहर के लोग इसको बचाएं और 19 साल बाद ये लड़का अपने परिवार, अपनी मम्मी, अपनी बहन, अपने गांव वालों के पास वापस लौट गया है। तो ये देखिए, ये आश्चर्य की बात है। और हम जब पटना में सुने कि ऐसे ऐसा घटना है भैया, तो फिर हम सोचे कि क्यों ना मिल ले कौन लड़का है और ये सारी चीज़ें आप तक दिखाएं, क्योंकि ये बहुत ही अद्भुत चीज़ है। कहीं ना कहीं भगवान की कृपा है, कहीं ना कहीं ईश्वर का देन है कि आंटी आपका बेटा वापस आ गया। ईश्वरे का ना देन है,
हाँ ईश्वरे के देन बा गंगा माई के देन।
बड़ा बेटा वापस आ गया है।
गुरु जी के देन बा गुरु जी में तो हम रहते रहनी है।
हाँ, मतलब भगवान से प्रार्थना करती है, करती थी कि मेरा बेटा वापस आ जाए, भगवान मेरा बेटा दे दे,
एगो ना छोड़ेनी कहीं सुनेनी गुरु जी हाँ करती है। आ देखी ई हम जान ई लोग कही हई भइल बाड़े हऊ भइल बाड़े हमके बुझाई कहीं बाड़े।
करते थे। हम्म, कहीं है, मतलब दिल कहता था कि आपका बेटा जिंदा है।
हमके ई बुझाई कहीं बाड़े। हम कब हाँ पंद्रह साल के दिन में कबो हम आज ले सपना ना देखले होखब।
हाँ,
आदमी कही सपना देखलू ह सपना देखलू हम कहीं कुछ ना देखब। ई बुझाई कहीं बाड़े।
तो आप खुश हैं ना?
हाँ खुश बहुत खुश बानी जा।
आप खुश हैं ना? देखिए, ई ई 19 साल बाद यहाँ अपने घर पे वापस आए। सोचिए कि 19 साल में कितना कुछ बदल गया होगा। 19 साल पहले ये लड़का मरा था, 19 साल बाद अपने घर पे वापस आ गया और जिंदा वापस आया है, सही सलामत वापस आया। सांप काटने से इस लड़के की मौत हो गई थी 19 साल पहले। और घर का हालत दिखाइए, अगर ये अपने घर पे होता तो शायद ये घर का हालत नहीं होता। ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ काम करता, मेहनत करता और अपना घर का स्थिति को सुधारता। चार बहन है और एक छोटा भाई है, तो ये हालत नहीं रहता। 19 साल बाद बेटा वापस आ गया है, परिवार बहुत खुश है। अब ये अपने परिवार को संभालेंगे। और आपकी इस पे क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताइएगा।